Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए moolbidhi का इम्पोर्टेंट टेस्ट लेकर के आया हूं। जी हां दोस्तों, जो महिला घरेलू हिंसा होती है उससे संबंधित, उस टॉपिक से संबंधित इम्पोर्टेंट बहुविकल्पीय या MCQ लेकर के आया हूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपको इस वीडियो में बहुत ज़्यादा कुछ जानने को मिलने वाला है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो की PDF Description में Telegram_Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो अगर हम बात करें राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम की, तो आपका सही आंसर हो जाएगा 1990। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 में पारित किया गया। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 की धारा 1 के अनुसार संक्षिप्त नाम विस्तार और प्रारंभ है, यानी कि इस अधिनियम का संक्षिप्त नाम राष्ट्रीय महिला आयोग और अधिनियम 1990 है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, राष्ट्रीय महिला आयोग के निम्नलिखित में से कौन से कार्य हैं, ये आपको बताना है। महिलाओं की संवैधानिक एवं विधिक अधिकारों की रक्षा करना, बिल्कुल है ये काम। महिलाओं के आवश्यक सुधारों के संबंध में सरकार को अपनी सिफारिश देना, बिल्कुल है ये भी काम। महिलाओं की संवैधानिक एवं विधिक अधिकारों की निगरानी करना, ये भी है आपका, यानी कि उपरोक्त सभी जो हैं ये राष्ट्रीय महिला आयोग के प्रमुख कार्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से किस वाद में सुप्रीम कोर्ट ने कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन शोषण को रोकने के लिए विस्तृत मार्गदर्शक सिद्धांत प्रस्तुत किया? किस वाद में? तो सही आंसर हो जाएगा आपका विशाखा बनाम राजस्थान वाद, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट। विशाखा बनाम राजस्थान वाद या राजस्थान राज्य के वाद में यह अभी निर्धारित किया गया कि कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन शोषण को रोकने के लिए विस्तृत मार्ग दर्शक सिद्धांत प्रस्तुत किया जाए। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर सर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। घरेलू हिंसा में महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 लागू हुआ कब? जल्दी बताइए सर, कब लागू हुआ? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 लागू हुआ कब? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 26 अक्टूबर 2006। कब? 26 अक्टूबर 2006 को। दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सर। कौन सा? दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 भारत की संसद द्वारा पारित एक अधिनियम है, जिसका उद्देश्य है कि घरेलू हिंसा में महिलाओं को बचाना, जो कि 26 अक्टूबर 2006 को लागू किया गया सर।
नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। आप लोगों से केवल 500 लाइक का टारगेट रख रहा हूं कि वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ 500 लाइक तक ज़रूर पहुंचाइएगा, क्योंकि आपका एक लाइक ही मुझे इतना मोटिवेशन देता है कि मैं डेली बेसिस पे आपको वीडियो प्रोवाइड करवा पा रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, घरेलू नातेदारी की परिभाषा दी गई है। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम की धारा है, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? धारा दो चा। जी हाँ दोस्तों, घरेलू नातेदारी की परिभाषा दी गई है। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम की धारा दो चा में दिया गया है, ठीक है ना। धारा दो चा के अनुसार घरेलू नातेदारी से ऐसे दो व्यक्तियों के बीच नातेदारी होती है जो साक्षी गृहस्थी में यानी कि एक साथ रहते हैं या किसी समय एक साथ रह चुके हैं, जब वे रक्त संबंध द्वारा, विवाह द्वारा या विवाह, विवाह के दत्तक ग्रहण की प्रकृति की किसी नातेदारी द्वारा संबंधित है या एक अभियुक्त कुटुंब के रूप में एक साथ रहने वाले कुटुंब के सदस्यों। ये आपका पूरा वर्णन जो है वो दो चार में दिया गया है। संतान शब्द में कितने वर्ष की आयु से नीचे व्यक्ति जो है वो अभिप्रेत हैं? तो सही आंसर हो जाएगा 18 वर्ष। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी आगामी परीक्षाएं हैं, चाहे आप UP triple S C PET ले लीजिए, PET ले लीजिए, यूपीएसआई फाउंडेशन कोर्स ले लीजिए, आरओ एआरओ ले लीजिए या यूपीपीएससी प्रीलिम्स का बैच ले लीजिए, उत्तर प्रदेश के अंदर जितनी भी आगामी परीक्षाएं हैं सभी कोर्स आपको अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएंगे। अगर आप कोई भी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो आपको UP triple S C category के अंदर सब्सक्रिप्शन को परचेज करना होगा। जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, अगर आप इस कैटेगरी के अंतर्गत सब्सक्रिप्शन को परचेज करते हैं तो जितने भी इस कैटेगरी के अंतर्गत कोर्स चलाए जा रहे होंगे आप सभी कोर्सेज को एक्सेस कर पाओगे। ऐसा नहीं है कोई एक कोर्स को खरीदने के लिए आपको एक ही एक बार पैसे देने, फिर अलग कोर्स खरीदोगे तो फिर अलग से पैसे, ऐसा नहीं है अनअकैडमी के अंतर्गत। अगर आपने किसी कैटेगरी के अंतर्गत कोई कोर्स चले खरीद लिया, उस कैटेगरी के अंतर्गत जितने भी कोर्स चल रहे होंगे सभी को एक्सेस, एक्सेस कर पाओगे। इसलिए ही तो कह रहा हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवाया है, जल्दी से जाकर के अभी परचेस कर लो। यूपीएसआई का फाउंडेशन बैच जो है 8 मार्च से स्टार्ट भी हो जाएगा, क्योंकि यूपीएसआई बहुत इंपॉर्टेंट आप सभी लोग जानते हैं वैकेंसी है। तो सब्सक्रिप्शन को परचेस करने के लिए रेफरल कोड की जगह अपने चैनल का नाम Indian Study अप्लाई कीजिएगा तो आपको इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट भी प्राप्त हो जाएगा सर। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। संरक्षण अधिकारी होंगे, जल्दी बताइए, संरक्षण अधिकारी होंगे यथासंभव महिलाएं, दूसरा ऑप्शन करेक्ट है। देखो, महिला घरेलू हिंसा संरक्षण संबंधी प्रावधान में संरक्षण अधिकारी यथासंभव यानी कि जितना संभव हो सके कि महिलाएं ही होंगी और उनके पास ऐसी योग्यता व अनुभव होगा जैसा कि प्रावधानित किया गया है। ठीक है, राज्य सरकार प्रत्येक जिले में उतने संरक्षण अधिकारी नियुक्त करेगी जितना वहां आवश्यक समझे। नेक्स्ट क्वेश्चन, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की किस धारा के अंतर्गत संरक्षण अधिकारी के कर्तव्य और कार्य हैं? किस धारा के अंतर्गत? तो आपका सही आंसर हो जाएगा सर धारा 9 के अंतर्गत। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, यदि कोई संरक्षण अधिकारी मजिस्ट्रेट द्वारा निर्देशित उसके कर्तव्यों का निर्वहन करने में विफल रहता है तो वह दंडनीय होगा, तो वह एक वर्ष के कारावास या बीस हजार रुपये के जुर्माना दोनों से या दोनों से भी दंडनीय हो सकता है। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम प्रवृत्त हुआ कब? जल्दी बताइए। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम कब प्रवर्तित हुआ? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट होगा। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम की किस धारा में आयोग का गठन उपबंधित है? जल्दी बताइए। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम की किस धारा में आयोग का गठन उपबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा धारा तीन में। कौन से? धारा तीन में उपबंधित है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे में कुल कितनी धाराएं हैं? जल्दी बताओ, कुल कितनी धाराएं हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा कुल सत्रह धाराएं हैं सर। कितनी है? सेवनटीन, सत्रह। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। राष्ट्रीय महिला आयोग में कुल कितने सदस्य होते हैं? जल्दी बताओ। राष्ट्रीय महिला आयोग में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा छह सदस्य होते हैं। कितने दोस्तों? छह सदस्य होते हैं। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला आयोग में कितने सदस्य अनुसूचित जाति के होते हैं? जल्दी बताओ, कितने सदस्य सदस्य जो हैं वो अनुसूचित जाति के होते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा कम से कम एक। देखो सब कुछ मैं आपको समझा देता हूँ। राष्ट्रीय महिला आयोग में अभी हाल ही मैंने आपको बताया कि छह सदस्य होते हैं। अधिनियम की धारा तीन के अनुसार केंद्र सरकार द्वारा एक अध्यक्ष जो महिलाओं के हित के लिए समर्पित हो तथा केंद्र सरकार द्वारा ऐसे योग्य सत्यनिष्ठ और प्रतिष्ठित व्यक्तियों में से पांच सदस्य जिन्हें विधि या विधायन, व्यवसाय, संघ आंदोलन, महिलाओं के नियोजन की वृद्धि के लिए समर्पित हो, ये ऐसे जो हैं वो चुने जाते हैं। ठीक है, इसमें आ, मैंने आपको सारी चीज़ बता दी, अनुसूचित जाति से कम से कम एक सदस्य जो है वो देखे जाते चुने जाते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग के सदस्यों की पदावधि कितनी होती है? देखो, राष्ट्रीय महिला आयोग के अधिनियम की धारा चार के अनुसार अध्यक्ष और प्रत्येक सदस्य तीन वर्ष से अधिक ऐसी अवधि के लिए पद धारण करेगा जो केंद्रीय सरकार द्वारा जो है निर्मित हो। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? तीन वर्षों से अधिक, यानी कि तीसरा ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम के अंतर्गत आयोग के कृत्य किस धारा में उपबंधित है? कृत्य का मतलब काम से है। किस धारा में उपबंधित हैं? तो धारा दस में उपबंधित हैं। किसमें? धारा दस में। चौथा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 की किस धारा के अंतर्गत केंद्रीय सरकार आयोग से परामर्श करेगी? जल्दी बताओ। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? धारा 16 के तहत। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम के उपबंधों के क्रियान्वयन के लिए नियम कौन बनाता है? नियम कौन बनाता है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा केंद्रीय सरकार। कौन बनाता है दोस्तों? केंद्र सरकार जो है वो नियम बनाती है। यहाँ पर पहला ऑप्शन सर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम को राष्ट्रपति से स्वीकृति प्राप्त हुई। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम को राष्ट्रपति से स्वीकृति प्राप्त हुई। तो आपका सही आंसर हो जाएगा तेरह सितंबर 2005 को। कब दोस्तों? तेरह सितंबर 2005 को। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा? करेक्ट होगा। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम का विस्तार है, तो इसका विस्तार जो है ना संपूर्ण भारत पर है। पहले आपका जो ऑप्शंस देखा जाता या आंसर देखा जाता, पहले ऐसा था जम्मू कश्मीर के सिवाय संपूर्ण भारत में, लेकिन आप सभी लोग जानते हैं जम्मू कश्मीर जो है अब क्या हो गया, एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया। तो जो नियम केंद्र शासित प्रदेशों में लागू होते हैं वो जम्मू कश्मीर में भी लागू होंगे। तो इसलिए अब जो घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम जो है संपूर्ण भारत में लागू है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम में घरेलू हिंसा परिभाषित है किस धारा में? सबसे पहले ही बताया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस moolbidhi के, जो कि आपके आने वाले एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग जानते हैं। डेली बेसिस पे आपको यूपीएसआई की तैयारी करवा रहा हूँ, बस आपका साथ चाहिए, विकास भी आपका ही होगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।